Welcome to our channel kids school. इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से mobile को यूज़ करके हम google फॉर्म के लिए header बना सकते हैं। सो, उसके लिए पहले हम PixelLab को ओपन करेंगे। PixelLab को ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। राइट में ऊपर थ्री डॉट्स पे क्लिक करें और इमेज की साइज़ को सिलेक्ट करें। सिक्सटीन हंड्रेड एंड फोर हंड्रेड। उसके बाद आपको जो डिज़ाइन करना है इस साइज़ में आपका header डिज़ाइन हो जाएगा। सो हम बैकग्राउंड कलर सिंपल के लिए सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर हम अपने स्कूल का नाम डाल सकते हैं। जैसे हम डाल रहे हैं Kids School practice paper. आप अपने चॉइस से कोई भी नाम डाल सकते हैं आपकी स्कूल का जो भी हो। उसके बाद हम उसको सेट कर देते हैं और इसको मिडल में लेने के लिए उसको रिलेटिव पोजीशन कर देते हैं। और आप यहाँ से इसका, इसकी साइज़ भी चेंज कर सकते हैं, फ़ॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। तो हम इसका फ़ॉन्ट चेंज कर देते हैं और उसके बाद हम दूसरी जो चीज़ें ज़रूरी होती है उसको ऐड करते हैं। टेक्स्ट ऐड करने के, के बाद हम उसका चेंज कर देते हैं, सब्जेक्ट English और स्टैंडर्ड फॉर एग्ज़ाम्पल फर्स्ट डाल देते हैं हम। और इसको लेफ़्ट साइड में अलाइन हो चुका है ये हमारा। इसकी साइज़ थोड़ी छोटी कर देते हैं। इसी को हम दोबारा से कॉपी कर लेते हैं और उसको यहाँ पर रख लेते हैं और उसके अंदर दूसरी चीज़ें टाइप करते हैं। जैसे हमारा है date three October October twenty twenty and then maximum marks.
हम ट्वेंटी कर देते हैं और ये हमारा सिंपल सा header तैयार हो चुका है। अब अगर आप उसके अंदर अपना लोगो भी ऐड करना चाहते हैं तो आप उसके अंदर अपना लोगो भी ऐड कर सकते हैं। लोगो ऐड करने के लिए आपको सिंपली प्लस के पे क्लिक करके आपको लोगो ऐड करना होगा। तो हम यहाँ पर प्लस पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी अपना लोगो ऐड कर देते हैं और उसकी साइज़ छोटी कर लेते हैं। अब हमने उसकी साइज़ भी छोटी कर ली है और उसको मिडल में सेट कर दिया है। और इसके अलावा जो भी चीज़ें आपको पसंद हो अट्रैक्शन के लिए और आपको आपकी मुनासिबत से, तो आप उसको उन चीज़ों को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। सो हमने इतना ही कर दिया है। अब इसको हम यहाँ से सेव कर लेते हैं। ऊपर सेव के बटन पे क्लिक करके save as image, save as image करने के बाद ये हम इसको कस्टम पे जाकर इसको अल्ट्रा कर देते हैं और सेव टू गैलरी। ये हमारा इमेज गैलरी में सेव हो चुका है। अगर आपको दोबारा इसी इमेज को यूज़ करना है तो आपको इमेज को यूज़ करने के लिए इसमें थोड़ी सी एडिटिंग करनी है। जिस फॉर एग्जांपल English की जगह पर मैथ्स करना है, फर्स्ट की जगह सेकंड करना है, डेट चेंज करना है, तो आपको नेक्स्ट टाइम एडिटेबल यूज़ चाहिए तो आप इसको सेव पे बटन पे क्लिक करके सेव एज प्रोजेक्ट करके भी आप सेव रख सकते हैं। तो सेव एज प्रोजेक्ट पे हम उसको नाम डाल देते हैं practice paper. Practice paper हमारा पहले से सेव किया हुआ है, इसलिए हम उसके आगे डॉट डाल के उसको सेव अलग से नाम से सेव कर देते हैं। अभी हमारा प्रोजेक्ट भी सेव हो चुका है। तो अब अगर हम बैक भी जाते हैं तो बैक जाने के बाद जब दोबारा वापस PixelLab ओपन करने के बाद जब हम यहाँ पर आएंगे तो हमें वो प्रोजेक्ट यूज़ करने का मौका मिल सकता है और हम उसी में तब्दीली कुछ चाहते हैं तो उसी में कुछ तब्दीली कर सकते हैं। ओपन करने के बाद आपको वहीं पर प्रोजेक्ट मिल सकता है जो आपने सेव करके रखा हुआ है। तो आपको उसमें कोई तब्दीली करनी है, कोई दूसरे पेपर्स का बनाना है तो आप बना सकते हैं। तो उसके लिए माई प्रोजेक्ट पर क्लिक करें और आपको practice paper के नाम से एक फ़ाइल मिल जाएंगी। उस पर क्लिक करने के बाद आप उसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आपको जिस तरह के फॉर एग्जांपल English के साथ मैथ्स करना है तो आप उस पर क्लिक करके English की जगह पर आप मैथ्स भी कर सकते हैं। ये आपको हो गया आपको सिंपल एडिटिंग। उसके बाद आपको जिस तरह सेव किया था उसी तरह यहाँ पर भी सेव किया जा सकता है। अब हम देखेंगे कि हमने जो header बनाया है उसे google फॉर्म में किस तरह ऐड करते हैं। तो उसके लिए हमें google में जाना है, google में, और जिस वो किस तरीके से google quiz बनाना है, google फॉर्म बनाना है, इस पर एक वीडियो बनाई जा चुकी है और तो उसे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाकर आप देख सकते हैं, हमारे चैनल पे अपलोड की जा चुकी है। हम बता अभी देखते हैं कि किस तरीके से हम header ऐड कर सकते हैं। तो ऊपर थीम पर क्लिक करें। थीम पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो उसमें चूज़ एन इमेज पर सिलेक्ट करके आप मिडल वाला जो ऑप्शन है अपलोड का, वहाँ पर जाए और नीचे ब्राउज़र पे क्लिक करें। ब्राउज़र पे क्लिक करने के बाद फाइल्स पे क्लिक करें और आपका बनाया हुआ header आपके सामने शो करेगा। अगर नहीं शो कर रहा है, आपने कुछ देर पहले बनाया हुआ था, तो आप उसको फाइल के लोकेशन में जाकर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो होने के बाद यहाँ पर डन पर क्लिक करें और ये आप देख सकते हैं कि आपका header यहाँ पर ऊपर अपलोड हो चुका है। आपको उससे रिलेटेड अपने थीम का कलर भी कोई चेंज कर सकते हैं। तो हमने थीम का कलर भी उसी कलर से रिलेटेड रख दिया है, चूज़ कर लिया है। तो इस तरह की छोटी सी वीडियो थी कि जिसमें आप इजीली किस तरीके से mobile से header बनाकर mobile ही से अपने google फॉर्म पर अपलोड कर सकते हैं, ये बताया गया था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like करें, Share करें और हमारे चैनल को Subscribe करें। और अगर आपने बेल आइकन पर क्लिक नहीं किया है तो बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें, क्योंकि हम ऐसी ही एजुकेशनल वीडियोस वक्तन फ़वक्तन लेकर आते हैं। Thanks for watching.